आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो फ्रेंड्स, हमारा क्वेश्चन है, हमारे देश में मछली उत्पादन की कौन-कौन सी विधियाँ अपनाई जाती हैं, स्पष्ट कीजिए। तो दोस्तों आइए देखते हैं कि हमारे देश में मछली उत्पादन की कौन-कौन सी विधियाँ अपनाई जाती हैं। लिखेंगे मछली उत्पादन की विधियाँ। तो दोस्तों आइए देखते हैं कौन-कौन सी विधियाँ होती हैं। पहली विधि होती है समुद्री मत्स्य उद्योग। क्या होती है? समुद्री मत्स्य उद्योग। ठीक है दोस्तों, तो समुद्री मत्स्य उद्योग के अंतर्गत क्या किया जाता है? समुद्र के अंदर, समुद्र के अंदर क्या करेंगे, जो खाद्य मछलियाँ होती है, खाद्य मछलियाँ यानी कि जिन्हें हम भोजन के रूप में प्रयुक्त करते हैं, खाद्य मछलियों का उत्पादन होता है। ये मछलियाँ स्वतः ही या इसमें हमारे समुद्र में अनुकूलित वातावरण के कारण स्वतः वृद्धि करती हैं। तो दोस्तों आइए देखते हैं कौन-कौन सी मछलियाँ होती हैं। एक तो होती है हमारी कौन, टूना मछली। दूसरी होती है पॉम्फ्रेट, लिखेंगे पॉम्फ्रेट होती है। इसके अतिरिक्त सार्डिन मछली जो होती है वह हमारी समुद्री मत्स्य उद्योग के अंतर्गत आने वाली मछली है। तो दोस्तों समुद्री मत्स्य उद्योग के अंदर क्या करते हैं, समुद्र के अंदर खाद्य मछलियों का उत्पादन होता है जो कि वो अनुकूल परिस्थितियों के कारण स्वतः ही होता है तथा टूना, पॉम्फ्रेट व सार्डिन इसके अंतर्गत आई जाने वाली मछलियां हैं। आइए देखते हैं दूसरी विधि कौन सी है। दूसरी विधि होती है हमारी जल कृषि। क्या होती है? लिखेंगे जल कृषि। ठीक है दोस्तों, जल कृषि। जल कृषि के अंतर्गत क्या होता है, तालाब का निर्माण किया जाता है। क्या करेंगे, पहले तालाब का निर्माण करेंगे, उसके पश्चात क्या करेंगे, तालाब बनाने के बाद मछली के बीज उसमें डालेंगे। मछली के बीज, मछली के बीज यानी कि कुछ मछली की प्रजातियां। ठीक है दोस्तों, मछली की प्रजातियां उसमें डालेंगे तो क्या होगा कि उसमें अनुकूल परिस्थितियां भी हमें बनानी पड़ेंगी, जैसे कि कुछ आवश्यक वनस्पतियां तथा मछलियों को कैल्शियम देने के लिए क्या करेंगे, उसमें चूना मिलाएंगे तथा उसमें हम सफ़ाई भी समय समय पर करवाएँगे, जिसके द्वारा हमारी जो मछली है वह इन अनुकूलित परिस्थितियों में क्या करेगी? प्रजनन करेगी। क्या करेगी? प्रजनन करेगी, जिसके द्वारा अधिक मछली उत्पादन होगा। तो दोस्तों क्या होता है, जल कृषि के अंदर तालाब का निर्माण किया जाता है। तालाब का निर्माण करने के लिए क्या करते हैं, तालाब बनाते हैं, उसके अंदर जल भरते हैं तथा उसके बाद उसमें मछली के बीज डाल दिए जाते हैं, जिससे कि बहुत सारी प्रजातियाँ उसकी निर्मित होती है। इसके लिए हम उसमें विभिन्न प्रकार की वनस्पतियाँ लगाते हैं, उसमें कैल्शियम की कमी ना हो इसलिए उसमें चूना भी डालते हैं तथा समय समय पर उसकी सफ़ाई भी करवाते हैं। इस प्रकार अनुकूलित परिस्थितियों में प्रजनन होता है मछलियों का और अधिक उत्पादन होता है। आइए देखते हैं अगली विधि कौन सी है। तो दोस्तों अगली विधि होती है हमारी, लिखेंगे, अगली विधि होती है अंतर्देशीय मत्स्य उद्योग। क्या होती है? अंतर्देशीय मत्स्य उद्योग। ठीक है दोस्तों, उद्योग लिखेंगे यहाँ पर, अंतर्देशीय मत्स्य उद्योग। इसके अंदर क्या होता है, अंतर्देशीय मत्स्य उद्योग के अंतर्गत जो अंतर्देशीय जल स्रोत होते हैं, जैसे क्या क्या, झील तथा नदी, ये जो स्रोत होते हैं जिनमें पहले से जल उपस्थित होता है, उनमें हम क्या करते हैं, मछलियों के बीज डाल देते हैं, जिससे मछलियों के क्या होते हैं, बच्चे होते हैं तथा इस प्रकार मछली उत्पादन में क्या होती है, वृद्धि होती है। यहाँ पर अनुकूलित परिस्थितियाँ पहले से ही पाई जाती हैं। आइए चौथी विधि देखते हैं दोस्तों। चौथी विधि होती है, चौथी विधि धान मीन मछली संवर्धन। क्या होती है? धान मीन मछली संवर्धन। ठीक है दोस्तों, धान मीन मछली संवर्धन। इसके अंतर्गत क्या होता है, जैसा कि नाम से स्पष्ट है, धान मीन यानी कि जो धान की खेती होती है, चावल की जो खेती होती है, धान की जो खेती होती है वह होती है अत्यधिक जल में। कहाँ होती है? अत्यधिक जल वाली खेती होती है। धान के लिए हमें क्या जल की मात्रा अधिक लगती है। तो दोस्तों इसके साथ इस अत्यधिक जल में जहाँ पर जल भराव करके धान की खेती की जाती है, वहाँ पर इस जल में हम क्या कर सकते हैं, मछली का उत्पादन भी कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं, मछली का उत्पादन भी हम इसके अंतर्गत कर सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार की जो मछली उत्पादन होता है उसके अंतर्गत आती है कतला। कतला लिखेंगे, कतला कतला प्रजाति मछली की तथा रोहू प्रजाति, ये जो मछलियाँ होती हैं ये हमारी धान मीन मछली संवर्धन में उपयोग लाकर हम मछली उत्पादन कर सकते हैं। तो दोस्तों आशा करते हैं आपको इस प्रश्न का उत्तर समझ आया होगा। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।